रॉकेट का नाम आपने तो सुना ही होगा। रॉकेट अंतरिक्ष में तमाम चीज़ों को लेके जाता है और वहाँ पहुँचने के बाद वो रॉकेट जो होता है ना वो ख़त्म हो जाता है, यानी समाप्त हो जाता है। जब एक बार रॉकेट से अंतरिक्ष में किसी चीज़ को भेजा जाता है तो रॉकेट वहीं समाप्त हो जाता है। लेकिन ये जो रॉकेट है फिर वापस आ जाएगा, यानी एक बार अगर रॉकेट बना और ऊपर गया तो अंतरिक्ष में जाने के बाद, अपने सेटेलाइट को पहुंचाने के बाद फिर वापस जाएगा और फिर दोबारा ये काम करेगा। यानी देश में जो पैसा है वो पैसे की बचत होगी, यानी रीयूज किया जा सकता है इस रॉकेट को। और ये बच्चे जो हैं RPIC inter college के हैं, इन बच्चों ने इसे बनाया है। विदेशों में इस तरीके से रिसर्च हो रहे हैं, हमारे देश में भी ऐसा एक रिसर्च किया है बच्चों ने, और बड़ा बेहतर। इसके साथ जो बच्चे हैं वो क्या-क्या लगाते हैं, कैसे है ये आपका थोड़ा बताएंगे आप? आप छोड़िए, बताइए।
जी सर, जय हिंद। My self Mohammad Miraj रज़ा, मैं class twelfth RPIC school में पढ़ता हूँ। मैंने ये रॉकेट बनाया है, Reusable Rocket है, ये बार बार लॉन्च हो सकता है। मैंने इसे बनाने में 45 दिनों का समय लगाया है। हमारा एक के बाद एक लॉन्च फेल हो जा रहा था। सैकड़ों प्रयास करने के बाद हमने 25 जुलाई 2024 को ग्यारह बज के तीस मिनट पर हमने एक सफल परीक्षण किया। हमने इसे बनाने में पोटेशियम नाइट्रेट और सल्फ़र और शुगर पाउडर का मिक्स करके उसको रॉकेट फ्यूल बनाया है। ये 500 से 800 मीटर तक ये उड़ सकता है। अगर इसका हम लोग रेंज बढ़ा दें तो स्पेस तक भी पहुंच सकता है। ये इसका बनाने का पर्पस एक ही है कि जो हम हम लोग का रॉकेट बनाने का खर्च है वो बार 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 नहीं लगेगा। एक बार रॉकेट बनाइए, उसमें फ्यूल डालिए और इसको फ्लाई करके स्पेस तक पहुंचा दीजिए। जो इसमें पेलोड यानी सामान वगैरह भेजना है वो जा सकता है। ये रॉकेट अपने बिना किसी नुकसान के वापस भी आ, आ जाता है। हमारे रॉकेट बनाने का खर्च भी कम हो जाता है और हमारी स्पेस एजेंसी की जो लागत है वो भी कम हो जाती है।
वो कैसे फिर वापस आएगा?
ये सर जैसे इलन मस्क का एक्स रॉकेट है, वापस आता है, उसी बेस पे ये काम करता है। अभी तो सर ये विदेशों में है, हम लोग ये देश में भी ट्राई ट्राई करेंगे और इस पे हम लोग ये काम कर रहे हैं। आगे तक ये जाएगा तो और बड़े लेवल पे इसका काम हो सकता है।
तो आप बताइए, जो फ्यूल है जला के दिखाइए हमको। ये पाउडर टाइप का है, देख रहे हैं ना, ये लिक्विड नहीं है, ये जलेगा, अभी जल रहा है। यानी जो इसी फ्यूल के माध्यम से ये अंतरिक्ष में ये रॉकेट जाएगी और फिर वहाँ से वापस आएगी। थोड़ा सा आपके नज़दीक हम आ रहे हैं। हाँ बताइए।
ये आप पैराशूट के माध्यम से भी वापस ला सकते हैं। और सर इसमें जो रिवर्स,
आप लोगों ने जो टेस्ट किया वो पैराशूट के माध्यम से बड़ा अच्छा सफल टेस्ट रहा है।
जी सर, हम लोगों ने जो टेस्ट किया है वो पैराशूट के माध्यम से टेस्ट किया है। हम अभी उस लेवल तक नहीं सोच पाए हैं कि जो रिवर्स फ्यूल होता है उसको कैसे हम लोग करें। जब हम लोग रिवर्स फ्यूल के बारे में काम कर लेंगे तो पैराशूट के माध्यम से नहीं, हम लोग रिवर्स फ्यूल के माध्यम से वापस धरती पर ला सकते
हम आपको थोड़ा सा वह वीडियो भी दिखाना चाहते हैं, क्योंकि स्कूल कैंपस है, इन बच्चों ने जहाँ जो टेस्टिंग किया है उस वीडियो को मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इस वीडियो को देख लीजिए किस तरीके से बच्चों ने एक सफल जो कहा जाता है ना, इसका परीक्षण किया है। आपने वो वीडियो देख लिया किस तरीके से वो सफल परीक्षण इन बच्चों ने किया है। हाँ, क्या करें और?
सर, हमने इसका नाम विक्रम रखा है क्योंकि हमारे जो भारत के स्पेस एजेंसी के स्थापक हैं वो विक्रम साराभाई ही हैं, तो हम उसी उन्हीं के नाम पे हमने इस रॉकेट को बनाया क्योंकि हमने ये फर्स्ट टाइम रॉकेट बनाया है, ये Reusable Rocket है, तो उन्हीं के नाम पे हम लोग को बनाना अच्छा लगा।
ये चार लोगों की टीम है। देखिए, चार लोगों की जो टीम है, एक ये रॉकेट को कोई इन्होंने तैयार किया है। और अच्छी बात है कि कल इसी छोटे-छोटे वैज्ञानिकों में बड़ा वैज्ञानिक बनेगा और हमारे देश की सेवा भी करेगा। और यह है तौफीक अली जी, बड़ा अच्छा लग रहा है। तमाम प्रोजेक्ट आपके बच्चों ने बनाया, आपके विद्यालय के बच्चों ने बनाया है और आपके नेतृत्व में ये सब बन रहा है।
जी। और और सब सर, सारा जो श्रेय है वो बच्चों का है। बच्चे अगर इतना सोच नहीं पाते, बच्चों का थॉट है वहाँ तक अगर नहीं पहुँच पाता, तो मैं भी उसमें हेल्प नहीं कर पाता कि आप कैसे उसे इम्प्रूव कर सकते हो। जब 15 जुलाई 1969 में अपना इसरो की स्थापना हुई थी, तब विश्व ने विश्व में किसी ने सोचा ही नहीं था कि हम मंगल ग्रह पर पहले ही प्रयास में पहुँचने वाले और चाँद पर पहले ही पानी खोजने वाले विश्व के हम पहले देश बनेंगे। और उसी भारत भूमि के ये बच्चे ने आज पहली बार Reusable Rocket का सफल परीक्षण किया है। Reusable Rocket का फ़ायदा ये है कि ये पेलोड को स्पेस में लेके जाएगा और वापस उसे लेकर आ जाएगा। जैसा कि हमें पता है स्पेस एक्स जो एलन मस्क की कंपनी है वो ऐसा करती भी है। और हमारे हमारे लिए ये जो इंडियन और हमारे लिए जो इंडिया के हमारे लिए इसरो में और इसके लिए बहुत बड़ी जगह बनने वाली है, क्योंकि हम भी उस लेवल तक पहुंच पाएंगे, अपने पेलोड को बहुत ही कम खर्चे में स्पेस तक पहुंचा पाएंगे और वापस वो रॉकेट ज़मीन पर आ जाएगा, जिससे रॉकेट को बार बार बनाने का जो खर्चा है वो कम हो जाएगा। और बच्चों ने, वैसे तो हम कहते हैं रॉकेट साइंस सबसे डिफ़िकल्ट होता है, और बच्चों को इसे बनाने में लगभग 45 डेज़ लग गए थे। डेढ़ महीने से बच्चे लगातार इस प्रोजेक्ट को बनाने में लगे हुए थे। कई बार बच्चों ने फेलियर भी फेस किए, कई सारे एक्सपेरिमेंट लगभग फेल हुए। बच्चों ने लगभग इसमें 45 दिनों का जो समय लगाया, पर डे कोई ना कोई एक दो एक्सपेरिमेंट इस रॉकेट के साथ करते थे, लॉन्च करते थे और फेलियर मिलता था। 25 तारीख को जब इन्होंने पहली बार उस रॉकेट को लॉन्च किया तो पहला वो सक्सेसफुल रॉकेट था जब उड़ा, और उस समय इन बच्चों के चेहरे पर खुशी का ठिकाना नहीं था। जैसे हमारा इसरो रॉकेट लॉन्च करता है तो पूरा भारतवर्ष झूम उठता है कि हम जल्दी स्पेस में वो बड़ी ताकत बन के उभरने वाले हैं। सेम वही फीलिंग इस समय बच्चों के साथ मुझे भी आ रही थी सर।
ऐसे ही हम आपको हर खबर दिखाते रहेंगे। आप बने रहिए UP ABTAK के साथ। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए। खबर अच्छी लगे तो शेयर भी करिए।